शेयर की ताजा खबरे देखने के लिए इन्बीसे न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भुले इद उल्फितर का तेवहार कोरोना वायरस संक्रमन से बचाओ को देखते हुए लौकडाउन कर दिया तब सभी मुसलिम भायों ने घर में ही पड़ी ईद की नमाज और घर पे ही मनाई इद सोमवार को इद उल्फितर का तेवहार मनाया गया वर्तमान में कोरोना वायरस संक्रमन से बचाओ को देखते हुए लौकडाउन के आउधी 31 मई तक की गई सभी के स्वास्ते एवं सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए यह निर ने लिया गया इस दोरान तेवहार के समय भी लौकडाउन के निया मुका पालन किया गया है सभी ने अपने घरों में रहकर सोशल डिस्टंसिंग में ही इद का तेवहार मनाया इद उल्फित्र के तेवहार पर नमाज के वक्त जो भीड इदगापे नजर आती थी आज इदगाप सुने नजर आ रहे थे लेकिन कोरोना वायरस संक्रमन से लौकडाउन कर दिया गया तब सभी मुसलिम भाईयों ने अपने घरों में ही सुरक्षित इद मनाते हुए दिखे और साथ ही इद की नमाज अपने घर में ही पड़ी सभी मुसलिम भाईय आज अपने घरों में दिखे अपने परिवार के साथ ही इद मनाते हुए नजर आए तब सभी मुस्लिम भाईयों ने एक दूआ अल्ला सिकी हो इस कोरणा संक्रमन को अपने भारतवासियों को मुक्ते दे तब कुछ लोगदवरा इस वर्ष इद किस प्रकार मनाई गई है उसकी जानकारी ली गई अपने अपने घरों में अपने अपने समय से अपने अपने सवलत से नमाजे पड़ी मेरे घर में सुपर 9 वजे हम लोगों ने अमबारे परिवार के साथ में नमाज पड़ी इन बीस एन न्यूस के लिए हिंगन गाट से रवी एनुरकर के रिपोर्ट